So hello guys, it's me Ayush और मैं तुम सभी का वेलकम करता हूँ चैनल के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लोग एक्सप्लेनेशन करने जा रहे हैं Vikings के सीजन 4 के एपिसोड नंबर फोर्थ का। So now without wasting any more time let's get on to the explanation. तो एपिसोड चालू होता है रैगनार और स्लेव गर्ल को दिखाते हुए, जिससे कि रैगनार उसका नाम पूछता है और वो लड़की अपना नाम यीडू बताती है। रैगनार उससे उसके कल्चर के बारे में पूछ रहा होता है और उसे अपने कल्चर के बारे में बता रहा होता है और उन्हें ऐसे बातचीत करते एशलॉक देख लेती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर वेसेक्स की तरफ जाता है, जहां किंग एला आ चुके होते हैं, क्योंकि प्रीवियस एपिसोड में किंग एगबर्ट ने किंग एला को वेसेक्स में बुलाया था। किंग एला कुंथ्रित से पूछते हैं कि आखिर हम कैसे आपको वापस से मर्सिया के थ्रोन पर बैठा सकते हैं, जिसपे कुंथ्रित बोलती है कि अब तो हमें फुल फ्लेज अटैक करना ही पड़ेगा मर्सिया पे, क्योंकि जिन रेबल्स ने क्वीन कुंथ्रित को ओवरथ्रो किया था अब उन्होंने अपनी एक पूरी काउंसिल बना ली है और वो पूरे मर्सिया के ऊपर राज कर रहे हैं, जिसकी वजह से अटैक करने के अलावा और कोई चारा नहीं है। किंग एला ऐसे तो एग्री कर जाते हैं, मगर हम लोग यहाँ पे ये देख पा रहे होते हैं कि किंग एला को मैग्नस पसंद नहीं होता है, क्योंकि मैग्नस रैगनार का बेटा है और किंग एला ने एक समय पे रैगनार को डिस्ट्रॉय करने की कसम खाई थी। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर कैटागेट की तरफ जाता है, जहां एक फेस्टिवल की तैयारियां चल रही होती है और वहां के लोग काफी खुश होते हैं, इंजॉय कर रहे होते हैं, मगर फ्लॉकी ने उन सबको ज्वाइन नहीं किया होता है, वो अकेले हेल्गा के साथ होता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर एशलॉक के ऊपर जाता है, जिसे कि यीडू आके बताती है कि आइवर जग चुका है, वो रो रहा है और एशलॉक को बुला रहा है, जिस वजह से एशलॉक आइवर के पास जाती है। एशलॉक के पीछे पीछे रैगनार भी आता है, जो कि आइवर को गोदी लेता है और उसे जो बाकी बच्चे कर रहे होते हैं वही चीजें करने को बोलता है, क्योंकि रैगनार यहाँ पे आइवर को नॉर्मल फील करवाना चाह रहा होता है, क्योंकि जैसा तुम लोग जानते हो आइवर के पैर खराब हैं और वो चल नहीं सकता, मगर आइवर वो सारी चीजें करने से मना कर देता है और एशलॉक भी आइवर को अपने पास लेके बोलती है कि आइवर नॉर्मल बच्चों की तरह नहीं है। रैगनार बस आइवर के लिए अच्छा ही चाह रहा होता है, मगर एशलॉक इस चीज को नहीं देख पा रही होती और रैगनार भी अच्छी तरीके से अपना लव नहीं दिखा पा रहा होता। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर फ्लोकी के ऊपर जाता है, जो कि ढोंगी बाबा के पास आता है और ये पहली बार है सीरीज में कि हमने फ्लॉकी को ढोंगी बाबा के पास आते हुए देखा है। ढोंगी बाबा बोलता है कि उसने फ्लोकी का इंतजार काफी सौ सालों से किया है और अब फ्लॉकी फाइनली उसके पास आ गया है। फ्लॉकी को ये सारी बातें समझ में नहीं आ रही होती है कि आखिर क्या बोल रहा है ये ढोंगी बाबा, मगर ढोंगी बाबा बोलता है कि तुम्हें एग्जैक्टली मालूम है कि मेरा क्या मतलब है फ्लॉकी। और इसके बाद फ्लोकी काफी कंफ्यूज होकर हंसने लगता है। बेसिकली हमें यहाँ पे ये हिंट दी जा रही होती है कि शायद फ्लॉकी एक्चुअल में लोकी है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर पेरिस की तरफ जाता है, जहां रोम से एक स्पेशल पादरी यहाँ पे प्रिंसेस गिस्ला और रोलो का डिवोर्स कराने आया होता है, मगर रोलो अब पेरिस की भाषा सीख चुका होता है और वो प्रिंसेस गिस्ला से बोलता है कि प्रिंसेस गिस्ला उसे डिवोर्स ना दे और उसकी डेस्टिनी है प्रिंसेस गिस्ला के साथ रहना और वो भी प्रिंसेस गिस्ला की ही तरह पेरिस के लिए अपनी जान भी दे सकता है। ये सुनने के बाद प्रिंसेस गिस्ला सबको रूम से जाने को बोल देती है और जब रोलो और प्रिंसेस गिस्ला रूम के अंदर अकेले होते हैं तब प्रिंसेस गिस्ला रोलो से बोलती है कि उसे काफी अच्छा लगा है कि रोलो ने उसकी भाषा सीख ली है और अपने लव और डिवोशन को कन्फेस किया है। और फिर रोलो प्रिंसेस गिस्ला को अपना वाइकिंग वाला कड़ा देते हुए बोलता है कि ये कड़ा मेरे लिए काफी इंपॉर्टेंट है और प्रिंसेस गिस्ला जो चाहे वो इसके साथ कर सकती है। बेसिकली यहाँ पे रोलो प्रिंसेस गिस्ला को अपनी लॉयल्टी दिखा रहा होता है और प्रिंसेस गिस्ला इससे इंप्रेस हो जाती हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर रैगनार के ऊपर जाता है, जो कि सोने की एक्टिंग कर रहा होता है और उसके पास एशलॉग आके उससे बोलती है कि उसे मालूम है कि रैगनार यीडा के प्रति अट्रैक्टेड है और एशलॉग रैगनार से बोलती है कि रैगनार उसकी चिंता ना करे, एशलॉग को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता और अगर रैगनार चाहता है तो एशलॉग खुद यीडा को रैगनार के पास ले आएगी। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर पेरिस की तरफ जाता है, जहां अब प्रिंसेस गिस्ला ने रोलो को एक्सेप्ट कर लिया होता है एंड फिर रोलो और गिस्ला सेक्स करते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर रैगनार के ऊपर जाता है, जो कि यीडा के पास आता है और उससे पूछता है कि वो एक स्लेव कैसे बनी, क्योंकि वो स्लेव के तौर पे पैदा नहीं हुई थी। रैगनार को ये बात तो मालूम है क्योंकि यीडा सही से स्लेवों वाले काम नहीं कर पाती है। इस पे यीडा रैगनार को बताती है कि एक बार वो अपनी फैमिली और कुछ लोगों के साथ शिप पे ट्रैवल कर रही थी, मगर तभी वहां पे पायरेट्स आ गए, बहुत लोगों को जान से मार दिया और जितने लोग बचे उन लोगों को उन पायरेट्स ने स्लेव बना के बेच दिया। यीडा रोने लगती है और बोलती है कि आखिरकार वो ये बातें एक किंग से काहे बता रही है, वो कहाँ यीडा की ये सारी बातें समझ पाएगा। जिसके बाद रैगनार यीडा के ऊपर एक शॉल डालता है और उससे बोलता है कि उसे यीडा को कुछ दिखाना है, एक घर दिखाना है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर बियॉन्ड के ऊपर जाता है, जो कि बाहर जाने वाला होता है शिकार करने के लिए और वो शिकार करने के लिए सारे हथियार वगैरह अपने पास रख लेता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर रैगनार के ऊपर जाता है, जो कि यीडा को उस घर पे ले आया होता है और उसे बताता है कि वो इस घर में तब आता है जब उसे अपने साथ कुछ समय बिताना होता है और अगर यीडा चाहे तो वो यहाँ पे रह सकती है। साथ ही साथ रैगनार यीडा को स्लेवरी से भी मुक्त कर देता है, क्योंकि यीडा एक अच्छी स्लेव नहीं है, वो कोई भी काम ढंग से कर ही नहीं पाती। जो सुन के यीडा को अपने कानों पे विश्वास नहीं होता है तो यीडा कहती है कि तुमने क्या बोला, और रैगनार बताता है कि अगर यीडा चाहे तो यहाँ पे रह सकती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर बियॉन्ड के ऊपर जाता है, जो कि अपना शिकार करने के लिए जा रहा होता है कि तभी उसके ऊपर वही बर्जरकर बंदा अटैक कर देता है, जिसे कि कैल्फ और एडलैंडर ने भेजा होता है। इन दोनों के बीच में फाइट चालू हो जाती है। बर्जरकर बंदा बियॉन्ड के ऊपर भारी पड़ने लगता है, मगर बियॉन्ड भी अपने मछली पकड़ने वाले कांटों का इस्तेमाल करके उस बंदे को बांध देता है और उससे मल्टीपल टाइम्स पूछता है कि तुम्हें किसने भेजा, मगर वो बंदा कुछ भी नहीं बताता। तो बियॉन्ड उसकी अथड़ियां पथड़ियां बाहर निकाल के उस बंदे को जान से मार डालता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर फ्लोकी और हेल्गा के ऊपर जाता है, जिनके पास एशलॉग अपने बच्चे आइवर को लेके आती है और फ्लॉकी से बोलती है कि उसे मालूम है कि आइवर के अंदर दिमाग है, वो क्लेवर है और एशलॉग चाहती है कि फ्लॉकी आइवर को अपनी तरह बनाए, जितनी वो क्रिश्चियन से हेट करता है उतनी ही हेट वो आइवर को करना सिखाए। और एशलॉग कहती है कि अब से हर दिन वो फ्लॉकी के पास आइवर को लाएगी और आइवर को ट्रेन करने की जिम्मेदारी अब से फ्लॉकी की है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर यीडा के ऊपर जाता है, जो कि रैगनार को एक एंशिएंट चाइनीज मेडिसिन खाने को देती है। यीडा खुद भी उसे खा लेती है और उसे खाने के बाद यीडा और रैगनार नशे में हो जाते हैं, वो दोनों पागलपंती करने लगते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर हिडबे की तरफ जाता है, जहाँ पे बियॉर्न आ जाता है, जिसे देख के कैल्फ और एडलैंडर काफी ज्यादा सरप्राइज्ड हो जाते हैं और टोरवी और लगारता काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। बियॉर्न बताता है कि वो यहाँ पे दो रीजंस की वजह से आया है। पहले तो वो अपनी मदर को देखना चाहता था और दूसरा कि वो टोरवी को अपने साथ कैटागेट ले जाना चाहता है। एडलैंडर कहता है ये क्या बोल रहे हो, टोरवी मेरी वाइफ है, जिसका बियॉर्न जवाब देता है कि टोरवी तुम्हारी वाइफ है मगर फिर भी तुम उसे काफी बुरी तरीके से ट्रीट करते हो। और इसके बाद कैल्फ बोलता है कि टोरवी एक आजाद औरत है, वो चूज कर सकती है कि वो कहाँ किसके साथ रहेगी, जिस पे टोरवी चूज करती है बियॉन्ड को और एडलैंडर उसे बियॉन्ड के साथ जाने की परमिशन दे भी देता है, मगर वो ये बोलता है कि जालबॉर्ग का बच्चा गूथरम उसके साथ ही रहेगा। टोरवी बोलती है कि वो अपने बच्चे को छोड़ के नहीं जा सकती और एडलैंडर बोलता है फिर मैं तुम्हें जाने की परमिशन नहीं दे सकता। ये सुन के टोरवी रोने लगती है, बियॉन्ड वहां से जाने लगता है और लगातार टोरवी को ऐसा रोता देख टोरवी से बोलती है कि अगर तुम बियॉन्ड के साथ जाना चाहती हो तो चली जाओ, क्योंकि हमारे पास सिर्फ एक ही लाइफ है और उस लाइफ को हमें खुल के जीना चाहिए, तुम्हारे बच्चे का ख्याल मैं रख लूंगी। जिसके बाद टोरवी बियॉन्ड के साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर वेसेक्स की तरफ जाता है, जहां किंग एला और क्वीन कुंथ्रित के आने की खुशी में पार्टी रखी गई होती है। और किंग एला उस पार्टी में नोटिस करते हैं कि एथल वुल्फ क्वीन कुंथ्रित के साथ लगा हुआ है और जूडिथ लगी हुई है किंग एगबर्ट के साथ। ये देख के किंग एला बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और जूडिथ को जाके बोलते हैं कि तुम पहले से ही बाइबल को लिख के इतना बड़ा पाप कर रही हो और अब तुम अपने ससुर के साथ ये सब कर रही हो। मैं अपनी आंखों पे विश्वास नहीं कर सकता कि तुम मेरी बेटी हो। अगर एथल वुल्फ मेरी परमिशन मांगेगा तुम्हें मार के तुम्हें लाइन पे लाने की, तो मैं एथल वुल्फ को परमिशन दे दूंगा। जिस पे जूडिथ बोलती है कि ना ही उसका फादर, ना ही उसका पति और ना ही उसका ससुर, कोई भी आदमी उसे ओन नहीं करता है, तो वो जैसा चाहे वैसा कर सकती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर पेरिस की तरफ जाता है, जहां पे क्रिसमस का सेलिब्रेशन चल रहा होता है कि तभी वहां पे गिसला आती है और रोलो को अपने साथ ले जाके उसके साथ सेक्स करने लगती है, जिसकी आवाज है पूरे राजमहल में आ रही होती है। फिर सीन शिफ्ट होकर कैटागेट की तरफ जाता है, जहां पे अब सारे Vikings अपना फेस्टिवल काफी मौज मस्ती से मना रहे होते हैं। फिर सीन शिफ्ट होकर नेक्स्ट डे की तरफ जाता है, जहां कैटागेट में एक नया वाइकिंग राजा आता है। वो वाइकिंग राजा अपने आप को क्वीन एशलॉक से इंट्रोड्यूस करता है, अपना नाम हैरोल्ड बताता है, मगर उसके लोग उसे फाइन हेयर कहते हैं। एशलॉक उसका वेलकम करती है, उसके लिए ड्रिंक्स मंगाती है। क्वीन एशलॉक पूछती है कि वो कहाँ से आया है और हैरोल्ड बताता है कि वो टैंड्रप का राजा है। इस जगह का नाम क्वीन एशलॉक ने कभी सुना नहीं होगा क्योंकि ये एक काफी छोटी जगह है। क्वीन एशलॉक पूछती है कि वो यहाँ पे क्यों आया है और हैरोल्ड बताता है कि वो यहाँ पे इसलिए आया है क्योंकि वो रैगनार से मिलना चाहता है। रैगनार के किस्से तो हर किसी ने सुने हैं, सिंगर्स चारों ओर उसके गाने गाते हैं, रैगनार बहुत ही फेमस है, जिसकी वजह से मैं यहाँ पे रैगनार से मिलने आया हूँ। फिर हैरोल्ड एशलॉक से पूछता है कि आखिर रैगनार कहाँ है और एशलॉक बताती है कि हैरोल्ड जल्दी ही रैगनार से मिलेगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं हैरोल्ड के आने की खुशी में पार्टी रखी गई होती है और फिर वहां पे एशलॉक वापस से हैरोल्ड से पूछती है कि सच्ची में तुम यहाँ किस लिए आए हो और हैरोल्ड बताता है कि वो यहाँ पे एक्चुअली इसलिए आया है क्योंकि उसने एक लड़की, एक प्रिंसेस से प्रॉमिस किया था हैरोल्ड बताता है कि वो उस लड़की से प्यार करता था, उससे शादी करना चाहता था, मगर उस समय उस लड़की ने हैरोल्ड से शादी करने से मना कर दिया था, क्योंकि उस समय हैरोल्ड इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट और पावरफुल नहीं था, जिस वजह से उसने डिसाइड किया कि वो और ज़्यादा पावरफुल बनेगा, उस लड़की के लायक बनेगा और इसी वजह से वो पूरे नॉर्वे सारे Vikings का किंग बनना चाहता है। जिस पे एशलॉक बोलती है कि अगर तुम सच्ची में ये चाहते हो तो तुम्हें रैगनार को डिफीट करना होगा। इतने में बियॉन्ड टोरवी को लेके वहां आ जाता है और रैगनार भी वहां आ जाता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। सो गाइस बस यही था वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मैं मिलूंगा तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।